नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर और मैं हूं आपके साथ शेरिन। केंद्र की Modi सरकार के द्वारा महिला आरक्षण बिल पास करने के बाद जो है वो अब बौखलाहट सामने आई है आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद Sanjay Singh की। दरअसल आपके लिए बता दें कि 27 साल से पेंडिंग बिल महिला आरक्षण को जो है वो कल रात राज्यसभा और लोकसभा दोनों से ही पास कर दिया गया है 215 वोटों के साथ। यानी कि एक तरफ Modi सरकार लगातार रच रही है इतिहास, तो वहीं दूसरी तरफ आम आदमी पार्टी के सांसद Sanjay Singh की आखिरकार क्यों बौखलाहट सामने आई है, वो भी एक ऐसे बिल को लेकर जो कि 27 साल बाद पास हुआ है और जो महिलाओं को फेवर करता है और महिलाओं का आरक्षण का बिल है जिसमें 33% जो आरक्षण है वो महिलाओं के लिए दिया जा रहा है। दरअसल आपके लिए बता दें कि Sanjay Singh ने कहा है कि यह भारतीय जनता पार्टी का सिर्फ और सिर्फ एक जुमला है और इससे सिर्फ और सिर्फ 2024 के चुनावों में वोट परसेंटेज गेन करने के लिए जो है ये मुद्दा उठाया गया है और इस बिल को लाया गया है जो कि जल्द ही कानून बनने वाला है राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के सिग्नेचर यानी कि हस्ताक्षर करने के बाद। आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद यहीं नहीं रुके, उन्होंने ये तक कहा कि महिला आरक्षण बिल जो है इसे लेकर कोई फायदा Modi सरकार के लिए नहीं होगा। उन्होंने ये कहा कि एक बात बताएं, केंद्र सरकार 10 साल से सत्ता में है, क्या उन्हें कल ही पता चला कि जनगणना और परिसीमन होना है? क्या इससे पहले नहीं पता था? ये सच है कि इस बिल को लागू करने की मंशा से ये धाराएं जोड़ी गई हैं। अगर आप सही में ये चाहते थे कि ये महिला आरक्षण बिल आए तो इसे 2014 में पास कर कर 2019 में इसे लागू कर सकते थे। 2019 में इसे पास करके इसे लोकसभा चुनाव 2024 के चुनाव में लागू कर सकते थे। ये महिलाओं को बेवकूफ बनाओ बिल है और 2024 में आधी आबादी एक साथ आएगी और इन्हें हरा देगी, यानी कि आधी आबादी एक साथ आकर जो है वो Modi सरकार को 2024 में हरा देगी इस बिल के लाने के बावजूद भी, क्योंकि इस बिल से महिलाओं के लिए कोई फायदा नहीं है बल्कि महिलाओं को बेवकूफ बनाया जा रहा है। Sanjay Singh यही नहीं रुके, उन्होंने ये तक कहा कि BJP नेताओं की भाषणबाजी और जुमलेबाजी सुनकर देश थक चुका है। अब हमें एक बात बताओ, 10 साल से BJP सत्ता में है, क्या BJP को कल ज्ञान प्राप्त हुआ कि आरक्षण लागू करने के लिए परिसीमन जरूरी है? इसीलिए मैं BJP के इस बिल को महिला बेवकूफ बनाओ बिल मानता हूं और जरूरी यह है कि महिलाओं की मांग के अनुरूप एक ऐसा बिल लागू किया जाए जिससे महिलाओं को 33% आरक्षण मिले।
और एससी ओबीसी की महिलाओं को भी इसका लाभ मिल सके। यानी कि फिर एक बार जो है वो राजनीति करने की कोशिश जो है वो उस पूरे मामले को लेकर की जा रही है। इसी के साथ आपके लिए बता दें कि लोकसभा और राज्यसभा में आरक्षण बिल पास होने के बाद जहां BJP के नेताओं में काफी ज्यादा उत्साह दिखाई दे रहा है, लबरेज दिखाई दे रहे हैं, तो वहीं विपक्षी खेमे में इसकी काट निकालने को लेकर रणनीति जो है वो काम जारी है। BJP ने नेताओं ने महिलाओं को ऐतिहासिक बिल बताते हुए कहा कि इससे महिलाओं का न केवल प्रतिनिधित्व मिलेगा बल्कि संपूर्ण महिला समाज को इसका लाभ मिलेगा। pm modi ने BJP कार्यालय में आज सवेरे ही BJP कार्यकर्ताओं से मुलाकात के दौरान कहा कि इस बिल को जो है वो पीढ़ियां याद रखेंगी। जिस तरीके से ये बिल लागू हुआ है और इसका जो फायदा है वो हर वर्ग, हर समाज यानी कि हर महिला को जो है वो दिया जाएगा। अब बात करते हैं राजनीतिक पार्टियों को लेकर, क्योंकि Sanjay Singh की अगर हम बात करें तो Sanjay Singh ने ये पहली बार किसी बिल का विरोध नहीं किया है। Sanjay Singh इस समय पर राज्यसभा से सस्पेंड हो चुके हैं और उन्होंने ना ही तो इसमें वोट दिया और ना ही तो वो संसद के अंदर जा सकते हैं, क्योंकि उन्हें मानसून सत्र के दौरान से ही सस्पेंड कर दिया गया है, जिसके चलते वो नहीं जा सकते, यानी कि ये गए ही नहीं थे और इसीलिए वो आज महिला आरक्षण बिल को लेकर इस तरीके से सवाल उठा रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ BJP के नेताओं का कहना है कि ये राजनीति से प्रेरित नहीं है, महिलाओं के लिए BJP करती आई है काम और अब भी काम किए जा रहे हैं। और इसीलिए आज सवेरे देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi जो हैं वो महिला कार्यकर्ताओं से मिले और उन्होंने अपने संबोधन में जो है वो कई महिलाओं को लेकर जिक्र भी किया। उन्होंने ये तक कहा कि ये काफी ज्यादा ऐतिहासिक पल है। महिला आरक्षण बिल पास होने के बाद संसद के बाहर जो है वो आज काफी ज्यादा महिला सांसदों ने देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi का स्वागत किया, जिसके साथ अब ये कहा जा रहा है कि एक तरफ विपक्षी पार्टियों ने इस बिल का समर्थन किया है, क्योंकि अगर ना समर्थन करते तो कहीं ना कहीं सवाल खड़े होते और ये कहा जाता कि शायद जो विपक्षी पार्टियां हैं वो महिलाओं को आगे आना नहीं देना चाहती हैं और इसीलिए विपक्ष की तरफ से भी जो है वो मोहर लगाई गई और एक भी वोट जो है वो राज्यसभा में इसके खिलाफ जो है वो नहीं पड़ा। और वहीं दूसरी तरफ जो है 215 की मेजॉरिटी यानी कि 215 वोट जो है वो इसके समर्थन में पड़े और इसके बाद इसे कानून बनाने की बात जो है वो अब सामने आ चुकी है। वहीं आपके लिए बता दें कि 2024 में होने वाले लोकसभा चुनावों को लेकर BJP लगातार जमीनी स्तर पर काफी ज्यादा तैयारियां करती हुई दिखाई दे रही है और आम आदमी पार्टी जिसके सांसद इस कदर बौखला रहे हैं, उनका कारण ये भी है कि अगर BJP की तरफ से ये बिल लाया गया है तो कहीं ना कहीं जो महिला आ, महिलाओं की या महिला वोटर्स की परसेंटेज है वो हमारे देश में 48 प्रतिशत है और 48 प्रतिशत महिलाओं की जो वोटर परसेंटेज है, अगर ये वोटर परसेंटेज किसी भी पार्टी को एक साथ मिलकर समर्थन करती है तो उसका सत्ता में आना तो लाजिम है। और 2019 के आंकड़े भी अगर हम देखें तो सबसे ज्यादा महिलाओं ने ही Modi सरकार को वोट दिए थे और शायद यही बड़ा कारण है कि 2019 में BJP की सरकार बनने के बाद 2019 मई के महीने में तीन तलाक का जो कानून है वो Modi सरकार के द्वारा लाया गया। और अब जो है ये महिला आरक्षण, यानी कि हर साल कोई ना कोई काम जो है वो Modi सरकार के द्वारा महिलाओं के लिए किया जा रहा है, जिस पर आज विपक्ष का कहना है कि ये सिर्फ जुमलेबाजी है। सिर्फ आम आदमी पार्टी ही नहीं बल्कि इस बिल के दोनों सदनों से पास होने से पहले Congress के कई नेताओं ने सवाल उठाया। सुप्रिया श्रीनेत ने कहा कि BJP सिर्फ महिलाओं को ठग रही है, महिलाओं को बेवकूफ बनाया जा रहा है, बिल से कोई फायदा नहीं है या फिर बिल नहीं लाया जाएगा, 2019 में लागू इंप्लीमेंट करने की बात कही जा रही है। तो इस तरीके से सवाल जो है वो india alliance की तरफ से Modi सरकार को लेकर तो उठाए जा रहे हैं। खैर, अब देखना अहम रहेगा कि विपक्षी पार्टियां जिन मुद्दों को लेकर सवाल उठा रही हैं कि अभी लागू नहीं होगा, परिसीमन की बात की जा रही है, 9 साल हो चुके हैं Modi सरकार को, पहले इस बिल को लागू क्यों नहीं किया गया, तो इन तमाम चीजों पर जो है वो भी BJP लगातार काम कर रही है। और BJP के नेता का ये कहना है कि ये बिल जो है वो 2024 से पहले लागू हो, हो जाएगा, यानी कि अभी जो है राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के सिग्नेचर हस्ताक्षर होने के बाद जो है ये बिल दोनों सदनों से पास हो चुका है और अब ये कानून बनने जा रहा है, जिसकी बौखलाहट जो है वो विपक्ष यानी कि india alliance में दिखाई दे रही है, क्योंकि इसका पूरा जो फायदा है वो 2024 के चुनावों में BJP को मिल सकता है। और इसीलिए आज विपक्षी पार्टियां कोई ना कोई सवाल खड़ा कर रही हैं इस महिला आरक्षण बिल पर, जो कि 1996 से लेकर 1996 में पेश किया गया, 2008 में पेश किया गया और 2010 में पेश किया गया, पर लगातार इस पर चर्चा हुई, बहसबाजी हुई, पर इस बिल को कभी कानून बनाने के लिए किसी सरकार ने काम नहीं किया। और आज अगर ये काम Modi सरकार के द्वारा किया जा रहा है तो इस पर भी विपक्षी पार्टियां जमकर राजनीति करती हुई नजर आ रही हैं। खैर, इस पूरे मामले पर आपकी जो भी राय हो आप हमें कमेंट कर कर जरूर बताइए। धन्यवाद।